जय हिंद, वंदे मातरम। प्यारे साथियों, आ चुके हैं एक और जबरदस्त नई भर्ती के साथ। कौन सी भर्ती है आपके सामने देखिए, राजस्थान आंगनबाड़ी सीधी भर्ती 2023। हाँ बिल्कुल दोस्तों, आंगनबाड़ी की एक और नए जिले की नोटिफिकेशन जारी हो चुकी है और हमने आपको पहले ही कहा था जैसे ही नोटिफिकेशन जारी होती है तुरंत आपके साथ शेयर कर दिया जाता है। तो दोस्तों ये केवल महिलाओं के लिए है, यानी कि अगर आप पुरुष भी इस वीडियो को देख रहे हैं तो बिल्कुल पूरा देखिए, समझिए इसको। आपके भी घर में माँ है, बहन है, बेटी है, पत्नी है, उनको आप फॉर्म भरवाइए। बिल्कुल साथीन के पद पर भर्ती है। किसके पद पर है? साथीन के पद पर भर्ती है। केवल और केवल 10वीं पास, केवल और केवल 10वीं पास योग्यता मांगी गई है। बिना परीक्षा सीधी भर्ती है, बिना परीक्षा है। चयन कैसे होगा? मूल्यांकन से होगा। संपूर्ण जानकारी बताएंगे, मूल्यांकन क्या है, है ना, डेट ऑफ बर्थ क्या मांगी गई है, योग्यता क्या है, बताई दिया 10वीं पास है। संपूर्ण जानकारी और एकदम परफेक्ट जानकारी बिल्कुल आपको नोटिफिकेशन भी दिखाया जाएगा। और ये भी बताएंगे कि खाली पद कहां कहां है, कहां कहां से आप फॉर्म लगा सकते हैं। ठीक है साथियों, तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक। नमस्कार दोस्तों, मैं राजेश गुजर स्वागत करता हूं आप सभी प्यारे साथियों का Bansur Rojgar में। चलिए देख लेते हैं फटाफट से। ऑफलाइन आवेदन है, यानी कि ई-मित्र से आपको नहीं भरना है। ये जो आंगनबाड़ी की भर्ती निकलती है Rajasthan में, ये सभी ऑफलाइन निकलती है और जिले वाइज होती है ये। ठीक है साथियों, जिले वाइज होती है और ये तहसील ग्राम पंचायत स्तर की नौकरी होती है, यानी कि जो महिला है वो महिला स्थानीय निवासी होनी चाहिए, यानी कि उसकी तहसील में भर्ती निकली हुई हो, उसके ग्राम पंचायत में आंगनबाड़ी में भर्ती निकली हुई हो, पद खाली हो, तो वहां से वो फॉर्म अप्लाई करे। ठीक है, समझते हैं। लास्ट डेट है 24 जुलाई। 24 जुलाई से पहले पहले आपको फॉर्म जमा करवाना है। ऑफलाइन फॉर्म है, उसको निकलवाना है, भरना है और फिर उसके सारे डॉक्यूमेंट्सों की फोटोकॉपी करवानी है, लिफाफे में पैक करना है और फिर उसको जमा करवाना है। जमा कहाँ करवाना है? ठेठ ठेठ जाओ, ठेठ स्थान पे जहां भर्ती निकल रही है, जिसका नोटिफिकेशन में संपूर्ण विवरण दे रखा है। मैं आपको वेबसाइट भी बताऊंगा, उस वेबसाइट से आपको फॉर्म डाउनलोड करना है और ये भी बताऊंगा जमा कहां करवाना है। संपूर्ण जानकारी हम देने वाले हैं। एज की बात करें तो 18 से 40 वर्ष, 18 से कम जो महिला है वो फॉर्म नहीं भर सकती, 40 से ज्यादा की है तो फॉर्म नहीं भर सकती। स्थानीय निवासी होना जरूरी है, वहीं की निवासी हो, उसी पंचायत की, उसी तहसील की। ज्यादा से ज्यादा तहसील स्तर पे जा सकते हो आप। ऐसा नहीं है कि दूसरे तहसील में जा रहे हो, दूसरे तहसील में नहीं जाना आपको, आप ही के तहसील में फॉर्म भरना है।
विवाहित होना जरूरी है। मैंने बताया था हर जिले की नोटिफिकेशन अलग आती है और उसमें अलग अलग नियम रहते हैं। इसमें नियम ये है कि विवाहित होना जरूरी है, महिला कुंवारी कन्या के लिए भर्ती नहीं है, विवाहित महिला ही फॉर्म भर सकती है। विधवा हो, तलाकशुदा हो, ये जो महिलाएं हैं, ये विधवा महिला है तो अपने पति का मृत्यु प्रमाण पत्र लगाए, तलाकशुदा है तो अपने न्यायालय का जो तलाक प्रमाण पत्र है वो लगाए। और ये जो विधवा और तलाकशुदा महिलाएं हैं ये दोनों जगह से फॉर्म लगा सकती हैं, ससुराल से भी लगा सकती हैं, मायके से भी लगा सकती हैं, यानी कि अपने पीहर से भी भर सकती हैं और सासरा से भी भर सकती हैं। लेकिन इनको एक मौका ये मिलता है, यदि आपके पद ज्यादा पीहर में है तो पीहर से लगा दो, यदि पद ज्यादा ससुराल में है, सासरा में है तो आप वहां से फॉर्म लगा दो, बहुत बढ़िया रहेगा। जहां आपका फायदा हो वहां से फॉर्म भरो, क्योंकि सरकार ने तो छूट दे दी ना आपको, ससुराल से भी मायके से भी दोनों जगह से फॉर्म भर सकती हो, विधवा और तलाकशुदा। चयन मूल्यांकन से होगा। भर्ती कहाँ की है बता दें आपको, ये जो भर्ती है ये बूंदी जिले की भर्ती है, ठीक है, बूंदी जिले की भर्ती है, यानी कि बूंदी की जो महिलाएं हैं वही फॉर्म भर सकती हैं, अदर जिले की महिलाएं इस फॉर्म नहीं भर सकती। ये जिला वाइज निकलती है, जो आपके जिले में निकले तब आप भरना, और बूंदी जिले के हैं तो बूंदी जिले की अब निकल रही है, महिलाएं अब भर सकती हैं, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स आपको बताए देंगे। चयन कैसे होगा, मूल्यांकन से होगा, यानी कि जितनी ज्यादा आप पढ़ी लिखी हो, डिग्री डिप्लोमा जो भी आपने कर रखा है वो सारी फोटोकॉपी लगा दो दमादम, आपको नंबर मिलेंगे, इस बात का ध्यान रहे। और जितने नंबर मिलेंगे उतने नंबर जुड़ेंगे, जुड़ेंगे तो आपकी मेरिट में बढ़िया काम आएगा, मेरिट बनेगी अच्छा खासा। 10वीं में कितनी परसेंटेज है उस आधार पे पहला काम तो ये, फिर 10वीं में मैं तो 60 ही है, कोई दिक्कत नहीं है, 60 है तो भी फॉर्म लगाओ, है ना, 55 है तो भी फॉर्म लगाओ, अरे फॉर्म तो लगा दो, उसमें क्या दिक्कत है। आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनके नंबर मिलेंगे, डिग्री डिप्लोमा। 10वीं पास हैं 2 नंबर मिलेंगे, 12वीं पास हो 3 नंबर मिलेंगे आपको, स्नातक हो तो 4 नंबर मिलेंगे। लास्ट जो आपकी शैक्षणिक योग्यता की आपने डिग्री लगाई है, जैसे मान लो आपने 12वीं कर रखी है बस, तो आपको 3 नंबर मिल जाएंगे, 10वीं के नहीं मिलेंगे आपको। और जैसे मान लो आपने स्नातक कर रखी है, ग्रेजुएट, BA, BSc, BCom किसी भी सब्जेक्ट से, लास्ट आपने स्नातक कर रखी है तो आपको लास्ट 4 नंबर मिलेंगे। यानी कि लास्ट की जो मार्कशीट है ना आपकी, सबसे ज्यादा पढ़े लिखी हो आप, तो जो लास्ट वाली मार्कशीट है उसी के नंबर मिलेंगे आपको, बाकी के ये नंबर नहीं मिलेंगे। आप ये सोचो कि साहब 10वीं का में जुड़गा 2, 12वीं का जुड़गा 3, स्नातक का जुड़गा 4, तो 4 3 7 और 2 9 होगा, मेरी तो मौज होगी ना।
नौ थोड़ी हुए हैं, आपको लास्ट वाली मार्कशीट के ही नंबर जोड़े जाएंगे, ये ध्यान रखना, ठीक है ना। अगर आप स्नातकोत्तर हो, जैसे MA, MSc, MCom हो, तो आपको 5 नंबर मिल जाएंगे। RSCIT का नंबर मिलेगा एक सीधा सट, यदि आपने RSCIT degree कर रखी है तो डिप्लोमा कंप्यूटर का। ANM degree nursing वाली है तो 3 नंबर मिल जाएंगे, GNM है तो 4 नंबर मिल जाएंगे। BPL में भी यदि कोई भी महिला है, कोई भी मेरी ऐसी बहन, माता बहन है जो BPL में है, गरीब परिवार से है, तो उसको 2 नंबर मिलेंगे। अपना राशन कार्ड लगा देना। क्या राशन कार्ड लगा देना? क्योंकि भाई BPL का राशन कार्ड ही तो होता है, उसी में तो लिखा रहता है BPL और फिर नंबर रहते हैं, तो 2 नंबर मिलेंगे। अनुभव प्रमाण पत्र, यदि किसी भी महिला ने बाल शिशु गृह पालन में काम किया हो, है ना, आंगनबाड़ी में काम किया हो, संविदा पे काम किया हो, वैसे अस्थायी रूप से काम किया हो, तो उनका अनुभव प्रमाण पत्र बनवा लेना, है ना, आपको 4 नंबर सीधे मिल जाएंगे। बहुत बढ़िया फायदा हो जाएगा आपको। अनुभव प्रमाण पत्र कहाँ बनेगा? अरे जहां आपने काम किया वहीं से बनवा लेना आप। OBC, MBC, EWS की जो भी महिलाएं हैं, 2 नंबर सीधा अपना डॉक्यूमेंट्स लगाओ। डॉक्यूमेंट्स क्या लगाएं? EWS वाला प्रमाण पत्र, OBC, MBC वाला जाति प्रमाण पत्र। अच्छा ठीक है, समझ में आ रहा होगा। विधवा तलाकशुदा कोई भी महिला है, 3 नंबर मिलेंगे। कैसे मिलेंगे? अपने डॉक्यूमेंट्स लगाओ। डॉक्यूमेंट्स क्या लगाओ? विधवा है तो अपने पति का मृत्यु प्रमाण पत्र लगाए, तलाकशुदा है तो न्यायालय के द्वारा उसको तलाक प्रमाण पत्र मिला है वो लगाए। SC ST की जो महिलाएं हैं उनको 2 नंबर मिलेंगे सीधे, ये भी अपने प्रमाण पत्र लगाए। ठीक है जी। रिक्त पद कौन कौन से हैं, कहां कहां हैं, ये भी बता दूं आपको। पंचायत समिति और ग्राम पंचायत दोनों बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। पंचायत समिति बूंदी, अब बूंदी में देखो ग्राम पंचायत रामनगर, रामनगर में खाली पद हैं, भर सकते हो। गरदड़ा, गरदड़ा, गरदड़ा में भी खाली है पद, भर सकते हो। हट्टीपुरा, हट्टीपुरा भाई ये तुम ही जानो, ये बूंदी के हो तुम ही जानो, हम तो बस बता देते हैं आपको। हट्टीपुरा में पद खाली है, फॉर्म भर सकते हो। हिंडोली पंचायत समिति, हिंडोली में है सावंतगढ़ ग्राम पंचायत, वहां भी पद खाली है और हिंडोली में भी पद खाली है, दोनों में। केशोराय पाटन में भी पद खाली है पंचायत समिति में, और माधोराजपुरा ग्राम पंचायत है उसमें भी पद खाली है। नैनवा पंचायत समिति में भी पद खाली है और बाछोला ग्राम पंचायत है इसमें भी पद खाली है। तालेड़ा, तालेड़ा पंचायत समिति में पद खाली है और ग्राम पंचायत है केथुदा डाबी, इन दोनों में, इनमें पद खाली हैं, आप इनमें फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। और आपको जाना कहाँ है? सहायक निदेशक महिला अधिकारिता बूंदी, जहां पे आपको फॉर्म जमा करवाना है। फॉर्म कहाँ मिलेगा? फॉर्म मिल जाएगा, वेबसाइट दे दूं मैं आपको। देखो ये है बूंदी, BUNDI Bundi WE@rajasthan.government.in, ये जो है ये वेबसाइट है। इस वेबसाइट से आपको फॉर्म भी मिल जाएगा, भर्ती की जानकारी भी मिल जाएगी, समस्त जानकारी मैंने आपको बताई दी है, सारी बात बता दी है। और जिसको ज्यादा जल्दी है कि मेरे को तो अभी जानकारी चाहिए, तो ये जो पंचायत समिति है ना, इन सभी पंचायत समितियों में ऑफिस रहता है CDPO का। किसका ऑफिस रहता है? CDPO का, महिला बाल अधिकारिता विभाग। ये आपको हर पंचायत समिति में मिलेगा ये ऑफिस, CDPO office. ये CDPO office है, CDPO साहब बैठते हैं इसमें। आंगनबाड़ी की जो भी कर्मचारी होती हैं यहाँ पे जाती हैं और यहीं से उनको ज्वाइनिंग वगैरह मिलती है, ठीक है ना। तो यहाँ जाकर के भी आप पता कर सकती हैं। अपने भाई को ले जाओ, किसी को भी साथ ले जाओ, पति पत्नी हो तो आप चले जाओ और CDPO office में जाओ, आपकी पंचायत समिति में मिलेगा, वहां पे आपको सारी जानकारी मिल जाएगी, फॉर्म भी मिल जाएगा, ठीक है, सब कुछ आप भर देना। इन सब की डॉक्यूमेंट्सों की फोटोकॉपी करो, उस पर फोटोकॉपी करवा के साइन करो, खुद के साइन करके लिफाफे में पैक करो और वहां पे जमा करा दो। यहाँ पे कार्यालय में जाके CDPO में भी आप जमा करवा सकते हो, वहां जाके एक बार ट्राई कर लेना, ठीक है। अगर वो बोल दें कि हम ही जमा कर लेंगे तो कोई दिक्कत ही नहीं है। जैसे भाई यहाँ हिंडोली में भर्ती निकल रही है, अब यहाँ के CDPO में जाओगे आप ऑफिस में, अब ये बोलेंगे कि ठीक है हम जमा कर लेंगे, तो ये जमा कर लेंगे तो बहुत बढ़िया बात है, वहीं से आपकी मेरिट बन जाएगी। और ये ऐसे बोलें कि नहीं आप तो जिले वाले कार्यालय में ही जाओ, तो फिर आपको यहाँ जिले वाले में जाना है, ठीक है। तो I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि भारत में जितनी भी भर्तियां निकलती है तमाम भर्तियां आपके साथ शेयर की जाती है, वो भी बिल्कुल आसान और सिंपल भाषा में। और जिन दोस्तों को खबर नहीं है उन दोस्तों को खबर कर दो, ज्यादा से ज्यादा शेयर करो। मिलूंगा फिर आपको एक और जबरदस्त नई भर्ती के साथ, तब तक के लिए सभी प्यारे साथियों को जय हिंद, जय भारत।